तो नॉर्वे का अगर tourist visa आप अप्लाई करके लेना चाहते हैं तो आपको किन किन requirement से होके गुजरना पड़ेगा। मान लीजिए आप अपना visa इंश्योर ही करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या क्या requirement आएगी, इस video में सारी की सारी इंफॉर्मेशन मैं अच्छे से आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो मेरा नाम है रमन और आप देख रहे हैं grab my visa. Norway Sweden के साथ और फिनलैंड के साथ अपना जो है बॉर्डर शेयर करता है और आपका अगर नॉर्वे का visa लगा है, आप नीदरलैंड बाय रोड भी जा सकते हैं, तो आपको कहीं पे चेक पोस्ट भी नहीं मिलेगी और बाकी अनदर जितनी भी शेंगेन कंट्री हैं वहाँ पे आप जा सकते हैं, इजीली ट्रैवल कर सकते हैं और कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको किसी भी चीज़ में। और इसके अलावा आपको शेंगेन कंट्रीज़ का तो एक्सेस मिलता ही है, इसके अलावा अनदर काफ़ी 20 से 25 कंट्री हैं जो कि visa ऑन अराइवल हो जाती हैं अगर आपके पास वैलिड शेंगेन visa है तो। तो नॉर्वे का अगर हमने visa अप्लाई करके लेना है तो सबसे पहले एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि नॉर्वे जब भी visa देता है आपको इंश्योर कर लेना चाहिए कि इंटरव्यू है वो पक्का पक्का ही आने वाली है। नियर अबाउट 90 टू 95% चांसेस रहेंगे कि वो आपसे फ़ोन करके एक बारी बात ज़रूर करेंगे, डायरेक्ट आपको रिफ्यूज़ नहीं करेंगे। और जो भी उनका डाउट या क्वेश्चन होगा उसका अगर आपने सेटिस्फाई आंसर दे दिया तो नॉर्वे का visa आपका लग जाएगा। तो चलिए अब requirement जान लेते हैं। तो requirement सबसे पहले आपको पासपोर्ट की होगी। पासपोर्ट में वैलिडिटी होनी चाहिए छः मंथ की और आईटीआर पिछले दो साल की चाहिए और बैंक बैलेंस जो स्टेटमेंट है वो पिछले तीन मंथ की चाहिए होगी। आइटनरी, visa एप्लीकेशन फॉर्म और कवरिंग लेटर भी चाहिए होगा। इसके अलावा hotel booking, air ticket booking और ट्रैवल इंश्योरेंस की भी ज़रूरत पड़ेगी और ऑक्यूपेशन से रिलेटेड भी डॉक्यूमेंट एक लगेगा आपका। एंड ऑक्यूपेशन सबके डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, तो ऑक्यूपेशन एक video में, छोटी video में कवर अप करना मुश्किल है। अगर आप भी जानना चाहते हैं, आपको नहीं पता है कि आपके ऑक्यूपेशन के हिसाब से कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, तो आप हमें कॉल करके जान सकते हैं और हम भी आपको अच्छे से गाइड करेंगे, हर एक चीज़ आपको अच्छे से समझाएंगे और ट्रांसपेरेंटली आपको हर एक चीज़ में गाइड किया जाएगा। अगर कोई डॉक्यूमेंट आपका अधूरा भी है, सबसे पहले उसे पूरा किया जाएगा और उसके बाद ही अप्लाई किया जाएगा। और अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं या फिर आप फ्री में प्रोफाइल असेस करवाना चाहते हैं अपनी, तो हमें कॉल कर सकते हैं और इसके लिए आपको कॉल करना पड़ेगा या फिर आपके पास एक मैसेज का भी ऑप्शन है, आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप पे मैसेज करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस लिंक पे क्लिक करते ही आप हमें मैसेज सेंड कर पाएंगे और हम भी आपकी query as soon as possible अच्छे से मतलब कवर अप करने वाले हैं। कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको किसी भी चीज़ में। आप बस requirement अच्छे से जान लीजिए और requirement पूरी कर दीजिए, आपका visa ज़रूर आ जाएगा।